Well dear friends, good morning. मैं डॉक्टर आशीष गर्ग, सह आचार्य रसायन विज्ञान, Seth R N RUIA राजकीय महाविद्यालय, रामगढ़ शेखावाटी, डिस्ट्रिक्ट सीकर, राजस्थान। बच्चों, B Sc Part 3 में फर्स्ट पेपर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री हमने टॉपिक स्टार्ट किया है ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स, और यहाँ पर इस श्रृंखला में this is the third lecture. मैंने बच्चों आपको अब तक इससे पहले दो लेक्चर्स जिनमें इंट्रोडक्शन एंड नॉमेनक्लेचर के बारे में हमने डिटेल में पढ़ा था कि what is organometallic compounds and यहां पर इनका किस तरह का आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर होता है। Now we start classification of these compounds. हम इनका वर्गीकरण कि किस तरह से ये कंपाउंड हम इनको क्लासिफाई करते हैं। बच्चों, जैसा मैंने आपको बताया, ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स में कार्बन मेटल के साथ बॉन्ड बनाता है और इसे हमने डिफाइन किया था कि कार्बन अपने से कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ, मेटल के साथ बॉन्ड बनाता है। ऐसी स्थिति में कार्बन के ऊपर आता है पार्शियली नेगेटिव चार्ज और मेटल के ऊपर आता है पार्शियली पॉजिटिव चार्ज। बच्चों, मैं एक एग्जाम्पल जो आपका पढ़ा हुआ है, क्योंकि एग्जाम्पल्स जो हमारे पढ़े हुए होते हैं उससे हमें समझने में सुविधा रहती है। देखिए बच्चों, यहां पर C H three M G X, तो देखिए यहां पर this carbon is negative, this carbon is positive and this is negative, right. यहां पर organic part carbon attached with the metal, तो बॉन्ड बनेगा यहां पर, इसको हम कह दें कार्बन मेटल बॉन्ड या metal carbon bond, one is same thing. तो बच्चों यहां पर हम मेटल कार्बन बॉन्ड जो फॉर्म होता है, इस बॉन्ड की नेचर के हिसाब से, uh, on the behalf of the nature of the metal carbon bond we classified organometallic compounds. किस तरह से बच्चों देखते हैं हम, यहां पर ए हमने लिखा है आयनिक यौगिक, ऐसे ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स जो आयनिक नेचर के होते हैं। सेकेंड वन कोवेलेंट कंपाउंड्स, यानी ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स जिनका नेचर कोवेलेंट बॉन्ड का नेचर होता है। And third one बच्चों, इसके एग्जाम्पल्स कई आपने पढ़े हैं, मैं जब इसको आगे बताऊंगा तब आपको बताऊंगा। साइक्लोपेंटाडाइनाइल जो एनायन है वो मेटल्स के साथ इस तरह के बॉन्ड बनाता है। यहां पर क्या है, विस्थानीकृत पाई इलेक्ट्रॉन्स बंध युक्त यौगिक। बच्चों यहां पर compounds with delocalised pi electrons. बच्चों यहां पर क्या होता है कि जो कार्बनिक समूह मेटल के साथ बॉन्ड बना रहा है उसके इलेक्ट्रॉन्स, या जिसे हम कहें पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड, वो इलेक्ट्रॉन्स कॉमनली ये जो डीलोकलाइजेशन होता है ये कंपाउंड्स बने हुए होते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट्स के। मैंने इसमें एक लाइन लिखी होगी यहां पर, संक्रमण धातु है, डीलोकलाइज्ड पाई इलेक्ट्रॉन बंधयुक्त यौगिक ट्रांजिशन एलिमेंट्स के, राइट। यानी पाई इलेक्ट्रॉन्स का डीलोकलाइजेशन, विस्थानीकरण। तो यहां पर जो ऑर्गेनिक ग्रुप होता है उसके पाई इलेक्ट्रॉन्स मेटल के खाली डी कक्षकों में चले जाते हैं। तो this is called we, जिसे हम कहते हैं ना, हम डीलोकलाइजेशन बताते हैं, विस्थानीकरण कर, विस्थानीकरण करना कहते हैं, राइट। तो बच्चों तीसरा तरह के कंपाउंड्स होते हैं जिनमें पाई इलेक्ट्रॉन्स डीलोकलाइज्ड होते हैं, राइट। तो तीन तरह के कंपाउंड्स हैं। हम nature of metal carbon bond we divide in three parts. तो number one is the ionic compound, number second is the covalent compound, and number third is the compounds with delocalized pi electrons bonds. Clear? तो तीन तरह से होते हैं बच्चों। यहां पर हम स्टार्ट करते हैं आयनिक कंपाउंड्स। देखिए यहां पर जो पहले तीन लेक्चर्स हैं ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स की स्टडी करने के लिए बहुत जरूरी हैं। पहले तीन या चार लेक्चर्स ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स को बच्चों, इसके बाद हम इंडिविजुअल मेंबर स्टार्ट करेंगे, जैसे लिथियम के ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स, टिन के ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स, एल्यूमिनियम के organometallic compounds, zinc and mercury, ये आपके सिलेबस में है। तो हम इन इंडिविजुअल मेंबर्स के ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स की स्टडी हम शुरू करेंगे, लेकिन पहले हमें सबसे पहले what is organometallic compounds, इनका नॉमेनक्लेचर क्या है, इनका क्लासिफिकेशन कैसे है, हम ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स को किस तरह से क्लासिफाई करते हैं। और बच्चों देखिए यहां पर क्लासिफाई करने से मतलब है कि हमें उसको बताना पड़ेगा। देखिए आयनिक कंपाउंड्स में क्या होता है, यहां पर ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स जो आयोनिक इन नेचर, बच्चों अत्यधिक कम विद्युत ऋणी धातु, यहां पर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कितनी होती है, यहां पर लेस देन 1.2, एवं कार्बन इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी यहां पर कार्बन की पोजीशन कैसी है, बहुत स्ट्रांग है। जैसा मैंने आपको बताया यहां पर कार्बन की पोजीशन बहुत स्ट्रांग है, तो carbon becomes partially negative due to having very high electronegativity in comparison to this less electronegative metal, है ना। यहां पर कार्बन अत्यधिक विद्युत ऋणी होता है, तो बच्चों जो बॉन्ड फॉर्मेशन होता है उसकी नेचर आयनिक होती है। अंडरस्टूड है बच्चों कि यहां पर electron negativity of the carbon is very high, so that metal के साथ जो बॉन्ड फॉर्म होगा वो यहां पर पोलर नेचर का होगा, आयनिक नेचर का होगा। देखिए यहां पर लिखा है मैंने एल्कली मेटल्स, एल्कली मेटल्स में first group metals that is L I N A K R B C S F R, first group metals ionic कार्बधात्विक यौगिक बनाती हैं। बच्चों इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने लिखे हैं। नंबर वन, ऑब्वियसली यहां पर बॉन्ड जो होता है वो पोलर नेचर का होता है, राइट। तो ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में इनसॉल्युबल, क्योंकि ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स कैसे होते हैं, नॉन पोलर, राइट। इनका नेचर कैसा हो गया, ionic in nature due to polarity in the bond like this, ठीक है। तो बच्चों जबकि ये कंपाउंड्स कौन से वाले, आयनिक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स, बच्चों ये कंपाउंड्स वाटर के अंदर सॉल्युबल होते हैं, because water is the polar solvent, ध्रुवीय विलायक होता है, इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हाई होता है, करेक्ट। सेकंड वन, इनके जो विलयन होते हैं वो विद्युत के चालक होते हैं। बच्चों जब हम इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस करते हैं बच्चों, this is the C two H five minus N A, हम जब इसका इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं तो यहां पर क्या होता है बच्चों, यहां पर you know ethyl anion, इसे हम कहना चाहिए कार्ब एनियन, ये जाता है एनोड के पास, धन सिरे के पास, जबकि यहां पर सोडियम जाता है कैथोड के पास, ऋण सिरे के पास। तो यहां पर विद्युत का चालन करते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस होता है। Now the third point is ionic organometallic compounds, इन अणुओं में कार्बन ऋणावेशित होता है। बच्चों कार्बन की electronegativity is very high, right. ऐसी परिस्थिति में क्या होगा, कार्बन is partially electronegative, तो ऋणावेशित होता है। अतः ऐसे अणु जिनमें ऋणावेश डिलोकलाइज्ड हो जाता है अधिक स्थायी होते हैं। अब देखो बेटा ऐसा है, यहां पर इलेक्ट्रॉन किसके अंदर है, this is minus and this is plus, right. देखो बच्चों, ये जो Na plus है, राइट, ये Na plus phenyl के पास चला जाएगा। क्यों चला जाएगा बेंजीन के पास? यहां पर हाइड्रोजन निकलेगी and it will form C two H six. Now ये इसके पास गया क्योंकि बेंजीन रिंग में सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स डीलोकलाइज्ड होते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनती हैं। तो बच्चों यहां पर ऐसे अणु जिनमें ऋणावेश का डीलोकलाइजेशन हो जाता है, बच्चों यहां पर ये जो बेंजीन रिंग होती है इसके अंदर अगर हम इस तरह से इसको देखते हैं तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स का इस तरह से डीलोकलाइजेशन होता है। ये मैं बहुत बार बता चुका हूं, आप लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं। ये इस तरह से होता है, then these electron shifted here, then these electron shifted here, इस तरह से बच्चों, राइट। सो that यहां पर इन अणुओं में कार्बन ऋणावेशित होता है, right. Carbon is, see this is negatively charged and this is positively charged, and this negative charge on the carbon is delocalized. Phenyl group हो गया ना, तो यहां पर इसके डीलोकलाइजेशन होने से ये अधिक स्थायी होते हैं। तो बच्चों यहां पर ऐसे कंपाउंड्स जैसे हमने लिया यहां पर C two H five N A, ये जब बेंजीन के साथ रिएक्शन करते हैं they will form C two H six, और इस तरह से बच्चों this is phenyl sodium का फॉर्मेशन होता है। Now next one, इसमें हम बी पढ़ते हैं, अ, covalent compounds, covalent organometallic compounds. बच्चों देखिए, नॉन मेटल्स वे लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव मेटल्स कार्बन के साथ कोवेलेंट ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स बनाती हैं। बच्चों देखिए यहां पर, अ, एक इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है कि कार्बन, देखिए जो कोवेलेंट बॉन्ड का कंसेप्ट है ना, वो क्या है कि जब दो तत्वों के बीच बॉन्ड बनता है उनके बीच में इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का ज्यादा डिफरेंस नहीं होता। जैसे मैंने यहां पर बताया आयनिक बॉन्ड में क्या हो रहा है, जस्ट डबल कार्बन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी मेटल के कंपैरिजन में, जबकि कोवेलेंट बॉन्ड में बच्चों क्या हो रहा है, <clears throat> नॉन मेटल्स व लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव मेटल्स कार्बन के साथ कोवेलेंट ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स बनाती हैं। बच्चों यहां पर मेटल कार्बन बॉन्ड ये कैसा होता है? Sigma bond. और ऑब्वियसली सिग्मा बॉन्ड होने का मतलब नेचर इसका होता है कोवेलेंट इन नेचर। तो बच्चों लेकिन बॉन्ड की नेचर कैसी होती है? पोलर। भाई कोई little bit difference in the carbon and metal, so that यहां पर हम एग्जांपल देखते हैं। देखो बेटा यहां पर मैं आपको बता रहा हूं कि कार्बन एंड मेटल इनकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी में ज्यादा डिफरेंस नहीं होता, राइट, लेकिन थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, जिसकी वजह से मैंने लिखा है यहां पर कि बॉन्ड की नेचर कैसी होती है? Polar, although it is a covalent bond, right. Bond कैसा होता है इसमें? Sigma bond. बच्चों यहां पर एग्जांपल, एग्जांपल देखिए, this is the diethyl zinc, right. Next is the trimethyl borane, the next example is the triethyl aluminium, right. This is the triethyl aluminium, right. So these are the three examples जो हम कोवेलेंट ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स के देखते हैं। बच्चों now next यहां पर हम देखते हैं डीलोकलाइज्ड विस्थानीकृत पाई इलेक्ट्रॉन बंध युक्त यौगिक, राइट। यहां पर इस प्रकार के यौगिकों में ऑर्गेनिक ग्रुप के डीलोकलाइज्ड पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड, जैसा मैंने आपको बताया साइक्लोपेंटाडाइइनाइल फेरोसीन जो बनता है, मैं इसका एग्जांपल आपको आगे बताऊंगा। यहां पर बच्चों इस तरह से होता है, लाइक this, इस तरह से, और बीच में इसमें आयरन। तो यहां पर जो ऑर्गेनिक ग्रुप होता है जो कि मेटल के साथ बॉन्ड बनाता है, उसके पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स, उसकी बात कर रहे हैं। तो बच्चों यहां पर ऑर्गेनिक ग्रुप के डीलोकलाइज्ड पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड व मेटल एटम्स के खाली कक्षकों के बीच ओवरलैपिंग होती है, अतिव्यापन होता है, राइट। यहां पर बच्चों देखिए जो मेटल होती है, जैसे मैंने आपको बताया ट्रांजिशन मेटल, राइट, और ट्रांजिशन मेटल में क्या होता है? एम्प्टी डी ऑर्बिटल्स। तो यहां पर ऑर्गेनिक ग्रुप के जो लूज इलेक्ट्रॉन्स, पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स मेटल के एम्प्टी डी ऑर्बिटल्स में आ जाते हैं।
इस प्रकार के यौगिक संक्रमण धातुओं द्वारा बनाए जाते हैं। बच्चों ये इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि इनमें ट्रांजिशन मेटल्स पूरे भरे कक्षकों के साथ-साथ रिक्त डी कक्षक भी होते हैं। बच्चों transition series, this is the first transition series. We start from scandium to zinc, atomic number 21 to atomic number 30. Second transition series we start from Y, yttrium, atomic number 39 to cadmium 48, and the next transition series it started from lanthanum 57 to atomic number 80, mercury, right? तो तीन ट्रांजिशन सीरीज हैं। हम यहां पर देखते हैं कि इस तरह के कंपाउंड्स यहां पर बनते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट्स के द्वारा। बच्चों यहां पर पहला एग्जांपल हमने लिया है ब्रिज बॉन्डेड एल्काइल कंपाउंड्स। देखो बेटा, ये जो कंपाउंड हैं ये मैंने आपको, आपकी क्लास है थर्ड ईयर, ये आपने बीएससी पार्ट फर्स्ट में बोरोन एंड इट्स कंपाउंड, उसके अंदर ब्रिज कंपाउंड्स आपने पढ़े हैं डाइबोरेन के, और वहां पर हमने इसका स्ट्रक्चर भी पढ़ा है। मैं आपको रिकॉल करा रहा हूं इस बात को। थर्टींथ ग्रुप बोरोन एल्यूमिनियम, वहां पर हमने इस स्ट्रक्चर को पढ़ा है। तो बच्चों देखिए क्या है कि ट्राईमिथाइल एल्यूमिनियम, ऑब्वियसली एल्यूमिनियम की वैलेंसी कितनी है, प्लस थ्री, तो तीन मिथाइल एल्यूमिनियम के साथ इस तरह का बॉन्ड बनाते हैं। लेकिन ट्राईमिथाइल एल्यूमिनियम एक डाइमर के फॉर्म में like this C H three whole six A L two के रूप में पाया जाता है, and this is the structure. बच्चों यहां पर मैं एक बात बता दूं आपको, बीएससी पार्ट फर्स्ट के अंदर जो बोरेन वाला लेक्चर है उसे आप देख लें, क्योंकि ये कंसेप्ट आपने बी टू एच सिक्स का स्ट्रक्चर जैसा है, है ना। यहां पर वन टू थ्री, एल्यूमिनियम कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन न्यून यौगिक, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड, और यहां पर थ्री सेंटर्ड टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स का फॉर्मेशन होता है। और इस तरह से C H three whole thrice A L की जगह C H three whole six A L two, ये क्या है, एक डाइमर, it is a द्विलक, है ना, दिस इज द मोनोमर, और इसको multiplied by two, this is the formation of dimer. इस तरह से ट्राई एल्काइल एल्यूमिनियम का स्ट्रक्चर बनता है। एक और एग्जांपल बच्चों मैंने लिखा है यहां पर, this is vanadium hexacarb vanadium hexacarbonyl is a dimer. तो बच्चों देखिए यहां पर कि सेतुबंध डाइमर के रूप में ब्रिज बॉन्ड, इस तरह का स्ट्रक्चर बच्चों, this is the you know vanadium metal and this is the you know, five carbonyl and you know one carbonyl, यानी इसको ये ये कौन से कार्बोनाइल होते हैं? These are the bridge bonds, इन्हें हम म्यू से इंडिकेट करते हैं। बच्चों बीएससी पार्ट सेकंड में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का नॉमेनक्लेचर, उसके अंदर मैंने इसको बहुत डिटेल में बताया है। मैं आपको हिंट कर रहा हूं, आप इसी लिंक के ऊपर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स हैं और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में ये जो एग्जाम्पल है इन्हें हम कहते हैं mu, these are the bridge ligands. ये कार्बोनाइल जो होते हैं, ये जो ऑर्गेनिक ग्रुप होते हैं बच्चों, इसको मैंने वहां पर एक्सप्लेन किया है। देखिए बच्चों, हम इस थर्ड लेक्चर में ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड्स के क्लासिफिकेशन की बात कर रहे हैं और क्लासिफिकेशन में हमने ionic organometallic compounds, covalent organometallic compounds and the third is compounds with delocalised pi electrons, कि जिनमें ऑर्गेनिक ग्रुप जो कि मेटल के साथ बॉन्ड बनाता है उसके पाई इलेक्ट्रॉन्स मेटल के खाली कक्षकों के साथ डीलोकलाइजेशन होता है। हमने यहां पर बच्चों एक एग्जांपल ये देखा है और बाकी यहां पर किस तरह से डीलोकलाइजेशन होता है इसके प्रकार का हम नेक्स्ट पार्ट में अध्ययन करेंगे। बच्चों ये ऑर्गेनोमेटलिक केमिस्ट्री के तीन या चार लेक्चर्स बिगनिंग के बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि ये पूरी ऑर्गेनोमेटलिक केमिस्ट्री जो हम पढ़ेंगे इंडिविजुअल मेंबर की, उसका ये बेसिस है। तो बच्चों मुझे उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर समझ में आएंगे। और आप एक और मेरा एक सजेशन है कि मैंने जब लेक्चर स्टार्ट किया है तो मैंने सात आठ सेकंड का टाइम लिया है। आप उस समय में इस लेक्चर का स्क्रीनशॉट लेकर के अपनी कॉपी में नोट कर लें और उसके बाद, क्योंकि एक बार जब आप राइटिंग वर्क कर लेंगे और उसके बाद जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं उस एक्सप्लेनेशन को आप सुनेंगे तो आपको अच्छी तरह से ये टॉपिक क्लियर हो पाएगा। So that's all in this lecture with good wishes. Thank you very much.